आजकल जितने कश्मीर घाटी में देशद्रोही पनाह लिए बैठे हैं, उतने ही भारत के पंजाब में भी पकड़ में आ रहे। वहाँ कश्मीर में वो लोग पाकिस्तान की मदद कर रहे और यहाँ पंजाब में ये लोग कनाडा में बसे खालिस्तानियों की मदद कर रहे। समझ में नहीं आता, भारत में रहकर इन गद्दारों को हर वो चीज़, हर वो फैसिलिटी मिलती है जो पाकिस्तान और कनाडा भारतीयों को मांगने के बावजूद भी नहीं दे रहे। इसके बावजूद ये देशद्रोही उन्हीं की मदद कर रहे और ऐसे ही लोगों की वजह से इतिहास में भारत को सैकड़ों सालों तक अंग्रेजों की गुलामी करनी पड़ी। अब ऐसे लोगों पर जब भारत सरकार ने एक्शन ली तो वहां से यानी कनाडा से कुछ आतंकवादी चिल्लाने लगे। तो आज उसी पर बात करेंगे। देखिए, खबर निकल कर आई है कि एनआईए यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने पंजाब में तकरीबन चार ठिकानों पे छापेमारी की और ये वो ठिकाने हैं जहां से सभी खालिस्तानियों का अब्बू यानी गुरपतवंत सिंह पन्नू अपना नेटवर्क चला रहा था। एनआईए के मुताबिक उन्होंने आतंकी षड्यंत्र जांच के तहत शुक्रवार को पंजाब में चार ठिकानों पर छापेमारी की जो सिख फॉर जस्टिस के लिए काम कर रहे थे। इन ठिकानों से कई ऐसे कागजी दस्तावेज और पैसे मिले जो भारत विरोध के लिए इस्तेमाल हो रहे थे। पंजाब पुलिस ने करीब छह ऐसे युवाओं को भी अरेस्ट किया जो पन्नू के लिए काम कर रहे थे और पंजाब में खालिस्तानी प्रोटेस्ट कराने की प्लानिंग हो रही थी। अब युवाओं को जब पंजाब पुलिस ने पकड़े तो वहां से पन्नू फड़फड़ाने लगा और एक धमकी भरी स्टेटमेंट जारी की। तो पन्नू का कहना है कि पंजाब पुलिस या मोदी सरकार हमारे मिशन को ज़्यादा देर तक रोक नहीं पाएगी, क्योंकि ये सिखों की आज़ादी की लड़ाई है जिसमें हम एक ना एक दिन कामयाब जरूर होंगे। अगर भारत हमारे एक समर्थक को गिरफ्तार करता है तो उसके बदले दो और खड़े होंगे और ये सिलसिला तब तक जारी रहेगा जब तक कि हम पंजाब को खालिस्तान नहीं बनाते। अब देखिए दोस्तों, पंजाब का खालिस्तान कब होगा वो तो नहीं पता, पर फिलहाल इतना तो कह सकता हूँ कि भारत सरकार ने दो हज़ार उनतीस तक यानी जब तक मोदी सरकार है तब तक देश में किसी भी तरह के खालिस्तानी प्रोटेस्ट पर कड़े प्रतिबंध लगा कर रखे हैं। ऐसे में कोई भी भारत सरकार के खिलाफ जाकर ऐसे प्रोटेस्ट भारत में कराता है या खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाता है तो उस पर कड़ी कार्रवाई कर दी जाएगी। अब पन्नू तो चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि भारत हमारे लौंडों को छोड़ दो वरना हम भारत पे आक्रमण करेंगे। लेकिन आप और मैं सभी जानते हैं कि पन्नू में इतना तो दम नहीं कि वो भारत के खिलाफ कोई एक्शन ले, क्योंकि पन्नू के परिणाम अमेरिका और कनाडा दोनों को भुगतने पड़ेंगे और भारत पहले ही पन्नू को लेकर कनाडा और अमेरिका पर तंज कसता आ रहा है। वैसे आपको क्या लगता है कि ये जो खालिस्तानी लौंडे पंजाब में पकड़े गए हैं, इन पर पंजाब पुलिस ने क्या कार्यवाही करनी चाहिए? क्या आप कोई सजेशन दे सकते हैं? कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। जय हिंद।